आज smackdown से मुझे पहली बार ये बात क्लियर हुई कि भले ही Rock फाइनल बॉस है, लेकिन रहता वो ट्राइबल चीफ के नीचे ही है। Okay, hello chatters, my name is Rohit and you are watching Wrestle Chatter. तो इस वीडियो में गाइस हम लोग बात करने वाले हैं आज ये smackdown के शो के बारे में, जहां पर ना Rock थे, जहां पर ना रोमन रेंस थे, जहां पर ना कोडी रोड्स थे, जहां पर ना सेथ रॉलिंस थे। लेकिन उसके बाद भी क्या डब्ल्यू डब्ल्यू ने smackdown को एक बेटर शो बना पाया है। और भाई कुछ इंटरेस्टिंग बातें भी मेरे पास आपको बताने के लिए। ब्रॉक लेसनर की रेसलमेनिया और ये पता नहीं रोमन रेंस और सेथ रॉलिंस तो क्या ही ड्रामा कर रहे हैं। सबसे पहले जो smackdown की स्टार्टिंग है वो रैंडी ऑर्टन के साथ होती है। रैंडी ऑर्टन ने अपनी एंट्री करी और ये एंट्री हुई थी उनका केविन ओवेंस के साथ टैग टीम मैच था अगेंस्ट प्रीटी डेडली। और ये मैच जब बुक हुआ था तो मुझे लगा कि ये इसलिए हो रहा है क्योंकि क्योंकि ये जो रैंडी ऑर्टन केविन ओवेंस है वो एक मैच का पार्ट है, तो इनको टैग टीम मैच में डाल दिया और लोगन पॉल शायद यहाँ पे कहीं से आ जाएंगे, लेकिन जीतेंगे तो ये रैंडी ऑर्टन और केविन ओवेंस ही। लेकिन इस मैच में प्रीटी डेडली जीत गए हैं और ये तब होता है जब रैंडी ऑर्टन तो बाहर पड़े हुए होते हैं और ब्रास नकल्स के साथ जो है आए लोगन पॉल, उन्होंने केविन ओवेंस को मारा, पिन हो गए। उसके बाद केविन ओवेंस, रेफरी ने कुछ देखा नहीं और ये जो मैच है वो रैंडी ऑर्टन और केविन ओवेंस की टीम हार गई है। पहले तो रैंडी ऑर्टन ब्लेम कर रहे होते हैं केविन ओवेंस को कि अबे क्या कर दिया तूने, तूने मैच हरवा दिया। लेकिन उसके बाद जब बिग स्क्रीन पे वो देखते हैं कि भाई ये तो लोगन पॉल के कारनामे है और उन्होंने ये भी देख लिया कि लोगन पॉल जो है उसके नीचे अंदर जाके छुपा हुआ है रिंग के, तो वो जाते हैं और बाहर घसीट के लेके आते हैं लोगन पॉल को। लोगन पॉल को फिर वो चेस करना शुरू करते हैं। अब लोगन पॉल तो भग लिए साइड में, लेकिन प्रीटी डेडली मतलब इन दोनों का ही तोड़ान हो गया, स्टनर भी पड़ा, आरकेओ भी पड़ा। इसके बाद केविन ओवेंस और रैंडी ऑर्टन दोनों ही इनको चेस कर रहे होते हैं। और यार रैंडी ऑर्टन चलो ठीक है हमारे फेवरेट हो आप, लेकिन थोड़ा तेज भाग लिया करो। मतलब ऐसा भी क्या है कि बिल्कुल वेट ही कर रहे हो कि लोगन पॉल कब कार में बैठे और उसके बाद में अपनी अपनी स्पीड को बढ़ाऊं। जैसे ही लोगन पॉल बैठे उसके बाद वो वहां से गलती काट ली और केविन ओवेंस और रैंडी ऑर्टन वहां पे सब देखते ही रह जाते हैं। तो ये कुछ ऐसा सिनेरियो था डब्ल्यू डब्ल्यू ने बनाया है। ये काफी मतलब मुझे याद नहीं आ रहा कि ऐसा पहले कब हुआ था, हुआ तो होगा, लेकिन ऐसा रेयर होता है कि एक थ्री वे वाला मैच है, तीनों बंदे आपस में लड़ लड़ रहे, बल्कि दो बंदे एक तरफ हैं और एक बंदा अलग है, जबकि होना तो इनको एक दूसरे के अगेंस्ट ही है। एवरी मैन फॉर हिमसेल्फ वाली जो चीज रहती है इस मल्टी पर्सन वाले मैच में। तो इस तरीके से W W U S title के मैच को आज smackdown में दिखा दिखा के हाइप किया। इसके बाद शो पर हमको बैक स्टेज से ये दिखता है कि भाई इयो स्काई का इंटरव्यू चल रहा है और बेली ने उसको क्रैश कर दिया, क्रैश कर दिया, सब कुछ तहस नहस, सब कुछ तबाह कर दिया वहां पर उन्होंने। तो ये शायद डब्ल्यू डब्ल्यू ने एंगल इसलिए दिखाया था कि ताकि पूरे शो पर आपको जरूरत ना पड़े बेली और इयो स्काई के दिखाने की। नेक्स्ट चीज शो पर होती है निक ऑल्डिस जो कि इंट्रोड्यूस करते हैं जेड कारगिल को। निक ऑल्डिस कहते हैं कि मेरा जो काम है, मेरा जो परमो धर्म है वो है कैसे मैं अपना शो सबसे बेस्ट बनाऊं और इसके लिए जो नई नई बंदी को मैं लेके आया हूं वो जेड कारगिल है। जेड कारगिल आती है और सही में जेड कारगिल की एंट्रेंस को जरा देखना, उनकी एंट्रेंस ऐसा लग ही नहीं रहा कि ये सही में किसी सुपरस्टार की एंट्रेंस है। ऐसा लग रहा है कि ये तो शायद कोई थ्री डी कोई थ्री डी सा प्रोजेक्ट चल रहा है, कोई गेम चल रहा है, वैसी उनकी एंट्रेंस है। जो विजुअल्स होते जब उन्होंने डबल बाइसेप वाला पोज के पीछे जो लाइट आ रही थी, भाई बहुत कमाल और मस्त लुक था। किसी को तो बस वही देख के लग जाए कि यार क्या होने वाला है, क्या होने वाला है। इसके बाद जेड कारगिल रिंग में आती है और वो बोलती है कि हमारे पास जो है सबसे बेस्ट रोस्टर है, लेकिन उनमें से कोई भी जेड कारगिल नहीं है, क्योंकि जेड कारगिल तो मैं सिर्फ मैं हूं। और वो उनकी जो अपनी कैच फ्रेज जो लाइन है बोलती हैं the storm has arrived, और ऐसा करके उन्होंने सारा जो वुमेन्स लॉकर रूम है उसको नोटिस में डाल दिया कि अब तैयार रहो, जेड कारगिल आ चुकी है। बैक स्टेज से निक ऑल्डिस और एजे स्टाइल्स का भी एक सेगमेंट था और एजे स्टाइल्स को इस तरीके से देख के मुझे ये फील आई कि अब एजे स्टाइल्स है, वो उसको ऐसे क्यों दिखा रहे हो जैसे कि उस, उसको डर लगता है किसी चीज से। निक ऑल्डिस से वो पूछते हैं भाई आज पक्का एलए नाइट नहीं आने वाला ना, आज वो बिल्डिंग में पक्का नहीं है? तो निक ऑल्डिस जवाब देते हैं कि यार मैंने कहा तो है एलए नाइट से, तो इससे तो यही बता दिया था उन्होंने शो पर कि आज ये दोनों कुछ पंगा करने वाले हैं। और ये जो डब्ल्यू डब्ल्यू ऐसे प्लॉट सेट कर देती है ना बीच बीच में शो के, वो उसकी वजह से फैंस फिर शो में ट्यून करते हैं क्योंकि पता चल जाता है इनके बीच में कुछ होने वाला है और शो में बाद में जाकर इनके बीच में होता भी है धमाका, उसके बारे में थोड़ी देर में बात करेंगे। लेकिन नेक्स्ट चीज होती है शो पर Street Profits versus Austin Theory and Grayson Waller का बहुत अच्छा मैच था, फन मैच था, एथलेटिक मूव्स, हाई फ्लाइंग सब कुछ है यहाँ पर, ब्लॉकबस्टर लगा देते हैं स्ट्रीट प्रॉफिट्स, लेकिन वो पिन ब्रेक हो जाता है और हमको बैक स्टेज से दिखता है कि भाई जो Karrion Kross and Scarlett Bordeaux हैं उन्होंने अटैक कर दिया बी फैब और बॉबी लैशली के ऊपर, डिस्ट्रैक्शन हो गई, मॉन्टेस फोर्ड ने स्प्लैश तो मारा लेकिन वो सही से हिट नहीं होता और उसके बाद पिन फॉल करके ये वाला जो मैच है वो ग्रेसन वॉलर और ऑस्टिन थ्योरी जीत गए हैं। मैच खत्म होने के बाद जो ऑथर्स ऑफ पेन है उन्होंने स्ट्रीट प्रॉफिट्स को आगे बजाना शुरू कर दिया और जब उन्होंने बजाना शुरू कर दिया तो उसके बाद बॉबी लैशली आ जाते हैं, बॉबी लैशली आ गए तो फिर उनको भी कूट दिया गया और कैरियन क्रॉस और ये पूरी जो फाइनल टेस्टमेंट वाली टीम है इन्होंने स्टैंड टॉल किया। मैं इसके बारे में बोलना चाहूंगा कि जब ये फ्यूड शुरू हुई थी तो ऐसे हुई थी एकदम, लेकिन उसके बाद अब जब चल रही है तो मैं ये भी नहीं कहूंगा कि कुछ गलत हो रहा है, लेकिन ऐसा लग रहा है कि अभी कुछ इंपॉर्टेंट नहीं हो रहा है यहाँ पे। पता नहीं ऐसा फील मुझे क्यों हो रहा है, आपको भी हो रहा है बताना। ऐसा नहीं कुछ बेकार है लेकिन कुछ ना कुछ थोड़ा और धमाकेदार या कुछ ऐसा बिल्कुल और वाह ये क्या दिखा दिया, वैसा कुछ एंगल शायद यहाँ भी, भी बन सकता है। इसके बाद शो पर आते हैं सैंटोस एस्कोबार, वो बोलते हैं कि मैंने ना सिर्फ रे मिस्टीरियो को बहुत टाइम के लिए डब्ल्यू डब्ल्यू सीन से बाहर किया था बल्कि अब मैंने उसको हरा भी दिया है। वो डोमिनिक मिस्टीरियो को इंट्रोड्यूस करते हैं, दोनों ने आपस में हाथ मिलाए। सैंटोस एस्कोबार बोलते हैं भाई डोमिनिक तू अपने बाप के बारे में बिल्कुल सही था, इसके लिए वो जो है thank you करते हैं। इसके बाद डोमिनिक मिस्टीरियो बोलना शुरू करते हैं तो फिर आपको पता ही है उनको बोलने का तो मौका मिलता नहीं है, लेकिन डोमिनिक कुछ ऐसा कहना चाह रहे थे कि वो अपने अगेंस्ट ही हैं बाप के और वो सैंटोस एस्कोबार के इसमें पूरी तरीके से साथ हैं। इसके बाद रे मिस्टीरियो का थीम सॉन्ग प्ले होता है, रे मिस्टीरियो का थीम सॉन्ग प्ले हुआ तो भाई रिएक्शन तो क्राउड की तरफ से आना ही था, अकेले नहीं आए थे रे मिस्टीरियो, आज उन्होंने सही दिमाग का यूज कर लिया, वरना डब्ल्यू डब्ल्यू बेबी फेसेस को बिल्कुल ही स्टूपिड दिखाती है। पूरी एल डब्ल्यू ओ के साथ वो आते हैं और रे मिस्टीरियो सीधा बोलते हैं अपने बेटे से, मतलब डोमिनिक से, यार मैं तो सोच रहा था कि हम डन हो चुके हैं फाइट करने से, मैं सेंटोस के साथ उलझा तो तू यहाँ पे भी आ गया। इसके बाद उन्होंने सीधा ही चैलेंज कर दिया Santos Escobar and Dominik Mysterio को रेसलमेनिया के एक टैग टीम मैच के लिए। जब उन्होंने टैग टीम मैच के लिए चैलेंज किया तो बोलते हैं एक मैं हूं और एक जिस बंदे को मैं, मैं पिक करूंगा, रे मिस्टीरियो बोलते हैं। डोमिनिक कहते हैं इनमें से कौन सा वाला होने वाला जरा मुझे बता दे। रे मिस्टीरियो कहते हैं इनमें से कोई भी नहीं है, न्यूएस्ट मेंबर होने वाला एल डब्ल्यू ओ का, और वो सुपरस्टार रिवील होते हैं ड्रैगन ली। इसके बाद क्या था, वहां पे जो है थप्पड़बाजी शुरू हो गई, मार पिटाई हो गई इनके बीच में, ब्रॉल हो गई और एंड में स्टैंड टॉल करती है रे मिस्टीरियो वाली टीम यानी कि एल डब्ल्यू ओ, और इस तरीके से डब्ल्यू डब्ल्यू इनका टैग टीम मैच कर रही है। तो डब्ल्यू डब्ल्यू को घुमा फिरा के रे मिस्टीरियो और डोमिनिक मिस्टीरियो के एंगल के साथ दोबारा आना ही पड़ा। इसमें कुछ गलत तो नहीं है, लेकिन ऐसा कि क्या डब्ल्यू डब्ल्यू के पास ऑप्शंस कम है क्या? बट मैं तो सही में इंटरेस्टेड हूँ दोबारा से उनको साथ में देखने में, क्योंकि रे मिस्टीरियो कहाँ एक तरफ इतना तगड़ा वाला बेफेस वाला रिएक्शन देते हैं और इधर डोमिनिक मिस्टीरियो का तो फिर आपको हाल पता ही है। लेकिन इस चीज से जजमेंट डे खुश नहीं है। बैक स्टेज से सेगमेंट था जहाँ पे डोमिनिक ने किसी को बताया नहीं और उनसे पूछा भाई बताया क्यों नहीं तूने मैं, तो डोमिनिक बोलते हैं यार मैं तो बस प्राउड करवाना चाह रहा था और कुछ कम्युनिकेशन एरर हो गया है इनके बीच में। थोड़ा सा डब्ल्यू डब्ल्यू ने डाला है यहाँ पे। इवन डेमियन प्रीस्ट के कैश को भी उन्होंने टीज किया कि शायद वो रेसलमेनिया में कुछ बहुत बड़ा करने वाले हैं। खैर वो तो हर शो से ही फील आती है, देखते क्या रेसलमेनिया में होगा वो या नहीं। इसके बाद Angel Garza Humberto Carrillo versus New Cash Republic के बीच मैच था, वही अपनी जगह बनाने के लिए रेसलमेनिया के टैग टीम वाले मैच में यहाँ पे जो डबल टायलर ड्राइवर है वो लगा दिया और बस मैच जीत गए और ये भी जो है रेसलमेनिया के मैच में आने वाले हैं। इसके बाद बैक स्टेज से ब्लड लाइन का सेगमेंट था, पॉल हेमन बैठे हुए होते हैं और उन्होंने बोला कि Rock ने क्या हाल किया कोडी रोड्स का, और वो पता क्यों किया, by the orders of tribal chief. तो यहाँ से ये चीज रिवील हुई कि जो चीज Rock ने किए की है, वो जो कारनामा किया वो रोमन रेंस के ऑर्डर पे था। इसके बाद जो कैमरा है वो जिमी ऊसो की तरफ जाता है, वो बोलते हैं कि जे ऊसो को हम बिल्कुल भी रेसलमेनिया तक नहीं लेके जाने वाले by the orders of tribal chief. ऐसा जब उन्होंने बोला तो वो बोलते हैं लिटिल ब्रदर यानी कि Jey Uso versus big little brother, और वो है सोलो सिकोवा, क्योंकि इनके बीच जो है नेक्स्ट वीक smackdown में मैच होने वाला है। तो सोलो सिकोवा बोलते हैं मैं भी मार दूंगा by the orders of the tribal chief. तो ये जो ऑर्डर वाला गेम है वो चल रहा है। रोमन रेंस ही सारी चीजों को हैंडल कर रहे हैं, सारी चीजों के मास्टरमाइंड वही है। भले ही डब्ल्यू डब्ल्यू ऐसा दिखा रही है कि भाई Rock ने आके क्या कर दिया, बट वो सारे जो मैसेज हैं, सारे जो ऑर्डर्स हैं वो आ रहे हैं ट्राइबल चीफ की तरफ से। Rock इसके ऊपर क्या रिएक्ट करते हैं मैं तो वो देखने के लिए इंटरेस्टेड हूँ। आज उसे शो पर नहीं थे तो कुछ हमको पता नहीं चला इसके बारे में। इसके बाद आते हैं AJ Styles. AJ Styles ring में खड़े होते हैं और बोलते हैं कि एलए नाइट क्या बंदा भाई, इसका दिमाग में कोई फिरा हुआ है क्या, ये तो मेरे घर पे ही आ गया मुझे अटैक करने के लिए, लेकिन कोई बात नहीं, मेरे पास बहुत बड़े प्लान्स है एलए नाइट के लिए एट रेसलमेनिया। जब सारी स्पॉटलाइट होगी उसके ऊपर मैं उसको एक्सपोज कर दूंगा बुरी तरीके से। वो जिस बंदे को इतनी हाइप मिलती है ना फालतू की, वो किसी के लायक भी नहीं है। एंड then यहाँ पे एजे स्टाइल्स बोलते हैं मुझे पता है अब ये बंदा क्या सोचेगा, ये बंदा यहीं यहीं पे कहीं से निकल के आने वाला है। वो कॉल आउट करते हैं कैमरा मैन के ऊपर ही ऐसा उतार देते हैं, भाई ये कैमरा मैन तो नहीं है। उसके बाद एक बंदा भाग के आता है तो उसको सिक्योरिटी वाले रोकते हैं। एलए नाइट ऐसे दिखाते हैं जैसे कि सच में वो एलए नाइट ही है, लेकिन वो एलए नाइट नहीं होते। अब जब एजे स्टाइल्स को शायद ऐसा लगा कि अच्छा नहीं आ रहा है एलए नाइट, तभी वो अनाउंसर टेबल के बिल्कुल बगल में ही खड़े होते हैं, कुछ विग वगैरह उन्होंने पहनी हुई थी, तो वहां पे एक्चुअल में जो लोग भी बैठे हुए थे उनको भी नहीं पता था कि एलए नाइट खड़ा हुआ है यहाँ पे। उसके बाद एलए नाइट ने जो है वो बजाना शुरू कर दिया। स्टील चेयर वो लेके आते हैं क्योंकि स्टील चेयर से ही बहुत तबीयत से कुटाई करी है अब तक एजे स्टाइल्स ने एलए नाइट की, लेकिन वो कुटाई वो कर नहीं पाए तो वो भाग जाते हैं। तो एजे स्टाइल्स के बारे में फिर एलए नाइट बोलते हैं भाई अभी तो तू भाग गया है, लेकिन रेसलमेनिया में तुझे भागने का मौका नहीं मिलेगा और तब तेरी जो अकल है वो अच्छी तरीके से ठिकाने आ जाएगी। डब्ल्यू डब्ल्यू बहुत अच्छा काम करी है इस फ्यूड को यहाँ पे बिल्ड करने में, smackdown से एटलीस्ट ये चीज तो हम कह सकते हैं। इसके बाद शो पर आता है main event Bianca Belair versus Dakota Kai के बीच में। ऑब्वियसली बियांका ब्लेयर को ये वाला मैच जीतना ही था, मैच तो वो जीत गई, लेकिन इसके बाद डैमेज कंट्रोल ने आके उनके ऊपर अटैक कर दिया। नेओमी आती हैं, उनके ऊपर भी अटैक हो गया, लेकिन फिर निकल के आती हैं जेड कारगिल। और ये शायद मैंने अपने चैनल पर आपको बताया भी था कि रूमर्ड यही जेड कारगिल का मैच है।
अब जेड कारगिल ने आके भाई पावर बॉम्ब भी मारा, उसके बाद उन्होंने कैसी लात मारी, आस्का को मारी थी, बहुत बुरी तरीके से वो गिरी, फेस फर्स्ट उन्होंने मारा, पिनफॉल करने का तरीका भी एक दिखाया अपना, और ये तीनों जो है साथ में खड़ी हुई थी और डब्ल्यू डब्ल्यू ने ऑफिशियल भी कर दिया रेसलमेनिया के लिए ये वाला six women tag team match. इसकी मेन इवेंट में प्लेसमेंट मेरे ख्याल से सही है, बहुत सारे लोग कह सकता है जेड कारगिल को क्यों डाल दिया मेन इवेंट में, लेकिन किसी चीज को इंपॉर्टेंट दिखाने के लिए ऐसा होता है। ऑब्वियसली आज बड़े स्टार्स नहीं थे शो पर तो उतनी वाली फील नहीं आएगी, लेकिन मैं आपको कुछ ऐसी बातें बता दूं जैसे कि smackdown से तो ऑब्वियसली हटके हैं, लेकिन ड्वेन the rock Johnson उन्होंने अपने इंस्टाग्राम ट्विटर के ऊपर एक वीडियो शेयर करी है जो कि है जब Monday Night Raw off the air चली गई, Rock स्टिल मार रहे हैं कोडी रोड्स को, बोलते हैं मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता कैमरा चल रहा है या फिर नहीं, ये चीज रियल है मेरे लिए। उन्होंने बेल्ट से बजाना शुरू कर दिया और ये इस तरीके से हमने जो टीवी पर फुटेज आई थी वो बिल्कुल भी नहीं देखा। पूरा ट्वीट और कैप्शन यहाँ पे उन्होंने डाला कि लोग मुझे बोल रहे हैं क्लियर करो, मतलब कि अब हम ऑफ the air जाने वाले हैं। भाई आ, मैं इतना परेशान हूँ इस चीज़ से, मैं अपने जो इमोशंस हैं उसको ऐसा दबा नहीं सकता। एफ your clear करके उन्होंने फिर से लिखा, मतलब बता रहे भाई मुझे फर्क नहीं पड़ा, शो चल रहा है नहीं, मैं तो कोडी रोड्स को मारूंगा मतलब मारूंगा। तो ये जो वीडियो उन्होंने डाली और इस, इसके इसके बारे में बहुत सारी बात हो रही है, smackdown से पहले उन्होंने डाली थी तो ऑब्वियसली ये चीज़ होनी भी थी। रोमन रेंस और सेथ रॉलिंस का जो गेम चल रहा था ट्विटर पे वो भी चल रहा है, और वर्जिन वाला जो ट्वीट है मैंने आपको बताया था, तो उसका रिप्लाई करते हुए उन्होंने लिखा कि रोमन रेंस का ग्रेटेस्ट मूवमेंट क्या है, तो सेथ रॉलिंस वो बोल रहे हैं कि जो उन्होंने कैश इन करा था क्योंकि उस मेन इवेंट में इन्वॉल्व थे। इसके बाद रोमन रेंस बोलते हैं कि this is also the moment you became a permanent number two, तो नंबर टू वाली जो चीज़ उन्होंने सेथ रॉलिंस के ऊपर भी चेप दी है, टर्न लॉसेस इनटू लेसन्स, और इसका बस रिप्लाई किया शील्ड वाले ये जो एंट्रेंस है उनकी जो रॉयल रंबल में हुई थी उसके साथ। तो ये भी जो ड्रू मैकेंटायर की तरह हैं वो लड़ भिड़ रहे हैं। लेकिन अब मैं आपको बताता हूँ ब्रॉक लेसनर के बारे में कुछ, और पहले ही बता देता हूँ भाई कोई एक्सपेक्टेशन मैं मतलब ऐसा लग रहा होगा नहीं, एक तो भाई बंदा बता रहा है फिर बोल रहा है एक्सपेक्टेशन मत रखना भाई, मेरा तो मेरा तो काम ही है बताना। इवन कई बार इंटरनेट पर चीज़ें ज़्यादा बड़ा चढ़ा के भी होती है। तो जो मैंने आपको बताया था कि ब्रॉक लेसनर वो जो है ट्रक में है, अब तो भाई पूरे जिंदा चलते फिरते ट्रक दिख रहे हैं रेसलमेनिया को प्रमोट करते हुए, ये रेसलमेनिया को प्रमोशन वाले हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हो ये जो ब्रॉक लेसनर है उनकी फोटो बनी हुई है। तो ये तो काफी वियर्ड है कि अगर कोई बंदा जो कि आ ही नहीं रहा, और ये वो बंदा नहीं है जो आ नहीं रहा, ये वो बंदा है जिसको डब्ल्यू डब्ल्यू गेम से भी निकाल रही है, तो भाई फिर इतने जिंदा इतने बड़े ट्रक में छाप के डब्ल्यू डब्ल्यू रेसलमेनिया को प्रमोट कर रही है। अब शायद ये भी हो सकता है कि ये बहुत पहले का हो, लेकिन कितना पहले, क्योंकि ब्रॉक लेसनर वाली चीज भी तो बहुत पहले की हो चुकी है, इवन रॉयल रंबल तो क्या है तब से ही तैयार करके चल रहे, तो हो भी सकता है चल रहे क्योंकि रेसलमेनिया बड़ा शो है। अगर ये चीज अच्छे वे में देखी जाए तो इसका मतलब तो शायद फिर ब्रॉक लेसनर का रिटर्न हो रहा है रेसलमेनिया में, कहां पर कैसे वो फिर और बातें और आगे डिस्कस करने के लिए अगेन एक्सपेक्टेशन बहुत ज्यादा मत रखना। स्क्रीन पर अभी आपको क्रिकेट चैनल की वीडियो दिख रही होगी आज वाले मैच की, तो उसको जाके भी आप लोग देख सकते हो। ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर करके जरूर जाना, और तब तक फिर लेते रहो जिंदगी के मजे।